Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग इस वीडियो में वन वर्ड STUTITUTION का पार्ट सेवन को पढ़ने वाले हैं। ओके, उसका टेस्ट होगा और देखा जाए तो वन वर्ड का अभी तक 400 तक कंप्लीट हो गया है, एक से लेकर 400, और इडियम्स का अगर बात करें तो वन से लेकर 400 तक कंप्लीट हो गया है। ठीक है, तो इसमें कवर होगा 400 से लेकर 450 तक। ठीक है, फिर नेक्स्ट जो वीडियो बनेगा उसमें 450 से 500 तक, उसके बाद फिर इडियम्स 500 तक कंप्लीट करके तब हम लोग चलेंगे साइन और एंटो की तरफ। तो आप सभी का welcome है और मेरी तरफ से आप सभी को ऑल द बेस्ट है, अच्छा परफॉर्मेंस दीजिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये है। ठीक है, एक क्वेश्चन के लिए तीन सेकंड मिलेगा आपको कि animals that lives in a particular region, जो एनिमल्स जो एक पर्टिकुलर रीजन में रहते हैं उसको हम क्या कहते हैं? यस, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फौना। ठीक है, fauna is the right answer for this question. Fauna बोलते हैं कि all the animals living in an area in a particular period. Okay, wild, wild life तो पता ही है, जंगली जानवर जहाँ रहते हैं, एनिमल्स, बर्ड, इंसेक्ट। नेटिव का मतलब आप जहाँ पे जन्म लिए हैं आपका नेटिव प्लेस होता है। और बीस्ट का मतलब होता है कि क्रूर एक इंसान, ठीक है, क्रूर एक जानवर, उस तरीके का वर्ड के लिए हम, अ, बीस्ट का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह है, क्वेश्चन नंबर 402 कि सेंड और bring somebody back to his own country, किसी को भेज देना या उसको बुला लेना, ठीक है, वापस अपने कंट्री, उसको हम क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा रिपैट्रिएट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, रिपैट्रिएट, टू सेंड या bring somebody back to his own country. ठीक है, एजाइलम किसको बोलते हैं? एजाइलम एक ऐसा जगह होता है जहाँ पर लोगों को केयर करने के लिए रखा जाता है, और हॉस्पिटल वेयर पीपुल्स जो कि बीमार रहते हैं उसके लिए। ठीक है, रिफ्यूजी पता ही है आपको। और इमिग्रेट का मतलब क्या हो जाता है? इमिग्रेट का मतलब होता है जो अपना कंट्री छोड़कर कहीं और सेटल होने के लिए चला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, more like a women that a man in manners and habits. ठीक है, एक लड़का है बट उसका जो एक्टिविटीज़ है वो कुछ ज़्यादा ही स्त्री की तरह मिलता है। ठीक है, अगर बात करें हम चाल ढाल के लिए। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Yes, you all are right, effeminate जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, इफेमिनेट, इफेमिनेट इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, hand writing which is difficult और इम्पॉसिबल टू रिंग रीड। अब देखिए बहुत लोग होते हैं जिनका राइटिंग्स जो लिखता है वो खुद समझ में नहीं, वो खुद नहीं पढ़ पाता कि भाई मेरा क्या लिखा है मैंने। वैसे स्थिति को क्या कहते हैं जो समझ में ना आए क्या लिखा है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा इलेजिबल, ठीक है, इलेजिबल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इलॉजिकल, इलिजिबल, ये सब तो बहुत कॉमन वर्ड है, इसको क्या समझाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, to play the part of and function of some other person. इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एक ऐसा प्ले या पार्ट जो कि हम परफॉर्म करते हैं किसी दूसरे के सामने। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक्ट। कोई एक्ट आप परफॉर्म करते हैं उसको हम एक्ट बोलते हैं कि कोई एक प्ले का पार्ट है या फंक्शन, उस चीज़ को आप, आ, कर रहे हैं किसी, आ, किसी के सामने, ठीक है, इसको हम कहते हैं इमी-, इमिटेट। किसको बोलते हैं? इमिटेट का मतलब क्या होता है कि आप जब किसी को, किसी को कॉपी कर रहे होते हैं, टू कॉपी समबडी या समथिंग। प्रिटेंड का मतलब क्या होता है? खुद से प्रिटेंड करना कि अच्छा ये ऐसा होगा वो ऐसा होगा, समझ रहे हैं, मान लेना। और इम्पर्सोनेट का मतलब क्या होता है? इम्पर्सोनेट का मतलब भी कुछ इसी टाइप में ही होता है कि to pretend to be somebody else in order to trick people और एंटरटेन देम, ठीक है, जो कृष्णा कपिल ये लोग करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा कि not easily pleased by anything, not pleased, not easily pleased by anything, जो जल्दी खुश नहीं होता है किसी से, उसको क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा fastidious. Not easily pleased by anything का राइट आंसर हो जाएगा फा-, फास्टिडियस। ओके, वेरी गुड, अभी तक तो बहुत अच्छे जा रहे हैं आप लोग। To die without having made a will, to without die, to die without having made a will, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा इनटेस्टेट, जो है इनटेस्टेट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या हो गया? To in one who enjoy in one who enjoy inflicting pain on himself, जो खुद पे मतलब दर्द पीड़ा उसको सहने में मजा आता है। राइट आंसर हो जाएगा मैसोचिस्ट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा first masochist, one who enjoy inflicting pain on himself, masochist. Actually होता क्या है कि एक ऐसा पर्सन जो कि उसको मज़ा आता है something that most people find, जो बहुत लोगों को आ, मतलब अनप्लीजेंट लगता है बट उसको अच्छा लगता है, समझ रहे हैं। मर्डर ऑफ ब्रदर, भाई का मर्डर को हम क्या कहते हैं? राइट आंसर हो जाएगा फ्रैट्रिसाइड, ठीक है, fratricide the crime of killing your brother and sister. Patricide जब आप पिता को मारते हैं, रेजिसाइड जब राजा को मारते हैं, और होमिसाइड का मतलब होता है कि मर्डर एक तरह से आप समझ सकते हैं जिसको आप जानबूझकर मार देते हैं किसी को।
Science of human mind and behaviour, science of human mind, human mind और उसके बिहेवियर के स्टडी को क्या कहते हैं? वैसे ये किस से रिलेटेड है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ हो जाएगा साइकोलॉजी, ठीक है, साइकोलॉजी नहीं बोलते हैं, साइकोलॉजी ये स्ट्रांग है, ठीक है, तो इसी को साइकोलॉजी बोलते हैं। The scientific study of the human mind and उसके चीज़ों को स्टडी के हम कहते हैं साइकोलॉजी। ओके, फिजियोलॉजी किसको कहते हैं? The scientific study of the norms function of living things, उसको ये कहते हैं हम लोग। सोशियोलॉजी किसको कहते हैं? The study and classification of human societies. और फिलोलॉजी किसको कहते हैं? फिलोलॉजी कहते हैं the scientific study of the development of language of a particular language, ठीक है, फिलोलॉजी लैंग्वेज के स्टडी को हम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a set of three related works by the same author. एक ही वर्क को तीन लोग डील कर रहे हैं, उसको क्या कहते हैं? राइट आंसर हो जाएगा आपका ट्रायोलॉजी, ठीक है, trilogy. A group of three books film etc that have the same subject characters, तीन लोग उस पर काम कर रहे होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर क्या है कि द स्टडी और प्रैक्टिस ऑफ डांसिंग और कंपोजिंग बैलेट्स। ये तो पता ही है कि जो डांस वांस कैसे होता है, सिखाया जाता है, ये सब उसको बेसिकली कहते हैं क्या हम लोग। राइट आंसर हो जाएगा कोरियोग्राफी, ठीक है, कोरियोग्राफी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वेरी गुड, कोरियोग्राफी, कोरियोग्राफी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैविंग जूसी और fleshy and thick tissue, having juicy और फ्लेशी एंड थिक टिश्यू को क्या कहते हैं? राइट आंसर हो जाएगा सक्यूलेंट, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, जूसी जो होता है सक्यूलेंट इसको बोलते हैं। One who accept pleasure and pain equally, जिसको दुख और दर्द जो है सेम सेम तरीके से वो एक्सेप्ट करता है, उसको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है इन सब चीज़ों से। स्टोइक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या होगा? स्टोइक। नेक्स्ट है वन हु थिंक्स और speak too much of himself, जो सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में कुछ ज़्यादा ही सोचता रहता है, हर चीज़ में अपना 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 करते रहता है, ठीक है, इसको क्या कहते हैं? ईगोटिस्ट कहते हैं इसको, ठीक है, घमंडी भी एक तरह से आप बोल सकते हैं। An exact copy of hand writing of a particular produced by a machine, नहीं होता है एग्जैक्ट कॉपी जो आप करवाते हैं, जो आप लिखे हैं उसको आप उसका कॉपी करवा रहे हैं एक तरह से, उसको क्या कहते हैं हम लोग? राइट आंसर हो जाएगा फैसिमिल, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फैसिमिल का मतलब होता है an exact copy of something, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, a study of sound is known as. Sound के स्टडी को, ध्वनि के स्टडी को क्या कहते हैं? फोनेटिक्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फोनेटिक्स, ठीक है, राइट आंसर फोनेटिक्स हो जाएगा।
स्टिलिस्टिक्स को कहते हैं हम लोग, ठीक है, स्टाइलिस्टिक्स इसको बोलते हैं the study of style and the method used in written language. Linguistic किसको बोलते हैं? लिंग्विस्टिक कहते हैं the study of a language of a particular language, ठीक है, पर्टिकुलर लैंग्वेज के स्टडी को लिंग्विस्टिक बोलते हैं। और सीमेंटिक्स किसको बोलते हैं? सीमेंटिक्स कहते हैं the study of the meaning of word and phrase, word and phrase को सीमेंटिक्स कहते हैं। To reduce to nothing, to reduce to nothing एक तरह से नल हो गया, कुछ भी नहीं, समझ गए, null. An obviously tree, an, an obviously true और हैकनेड स्टेटमेंट, जो कि स्पष्ट रूप से सही है, उसको क्या कहते हैं? टूरिज्म इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, टूरिज्म, ठीक है, very good. Word inscribed on a tomb, जो शिलालेख होता है उस पर लिखते हैं, जो लिखा होता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं हम लोग ईपीटैप, ठीक है, epitaph. Very good, 20 questions है और इसमें से 18 तक में आप लोग सब लोग पे 6 मारे हैं, बहुत अच्छा अच्छा परफॉर्मेंस है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा कि the act of producing beautiful handwriting using a brush special pen. जब आप कुछ स्पेशल पेन के द्वारा आप बहुत ही अच्छा कुछ लिखते हैं, ठीक है, इसको क्या कहते हैं हम लोग? उसका राइट आंसर हो जाएगा कैलीग्राफी। कैलीग्राफी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कैलीग्राफी को हम, कैलीग्राफी का मतलब होता है कि beautiful handwriting that you do with a special pen या ब्रश, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि a word composed of the first letter of the word in a phrase, ठीक है, a word composed of the first letter of the word in a phrase, इसका राइट आंसर हो जाएगा एक्रोनिम। एक्रोनिम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है a person, a person of obscure position who has gained wealth, मतलब आप पहले जो है मतलब उतने रिच नहीं थे और एक बैक सडनली से आपने पैसा कमाना स्टार्ट कर दिया है, अब वो किसी भी मोड में हो सकता है, ठीक है। उसको हम क्या कहते हैं? उसको कहते हैं पावेनु जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2, पावेनु इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका a person who attend to the disease of the eye is an, जिसको थोड़ा आंख में कुछ प्रॉब्लम हो जाता है, डिजीज होता है, उसको हम क्या कहते हैं?
जो ऐसा आदमी जो उस डिजीज़ को डील करता है, आंखों के डिजीज़ को डील करता है, a person who attends to the disease of the eye, इसको कहते हैं ऑक्यूलिस्ट। ऑक्यूलिस्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑक्यूलिस्ट का मतलब होता है एक ऐसा doctor who examines and treats people eyes, ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट हो जाएगा the study of worms and insects. जो वॉर्म्स एंड इंसेक्ट्स के स्टडी को क्या कहते हैं हम? ये तो बहुत सिंपल है, इस पर तो डायरेक्ट बाउंड्री के बाहर लगने वाला है आप लोगों से। इंटोमोलॉजी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंटोमोलॉजी क्या होता है? The scientific study of insects and worms, ठीक है। ऑर्निथोलॉजी किसको बोलते हैं? बर्ड के स्टडी को कहते हैं हम लोग। और पैलेंटोलॉजी किसको कहते हैं? The study of fossils, जो फॉसिल्स होता है उसके स्टडी को हम ये कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपके सामने कि a person who devotes his या her life for the welfare of others, जो दूसरे के लिए ही मतलब डिवोट होता है, उसके अदर्स वेलफेयर के लिए वो काम करता है, उसको क्या कहते हैं? परोपकारी भी बोल सकते तरह से। एल्टूरिस्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? एल्टूरिस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि a person who shows off his learning, एक ऐसा इंसान जो कि अपना हमेशा शो ऑफ करता है, जो भी वो जानता है, नहीं होता है बहुत लोग होता है कि अरे मैंने, मुझे ये आता है, मुझे वो आता है, समझ रहे हैं, दिस डैट वाला सिचुएशन, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं हम लोग पेडेंट, ठीक है। पेडेंट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पेडेंट का मतलब होता है कि a person who makes an excessive और इनअप्रोप्रिएट डिस्प्ले ऑफ लर्निंग, ठीक है, बहुत ज़्यादा दिखाता है। नेक्स्ट है written law of a legislative body. Written law of a legislative body को क्या कहते हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टैट्यूट जो है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अ पोल और beam used as a temporary support, नहीं होता है कभी कभी आप डांस में देखते हैं कि आपको बोला जाता है कि इस पोल का इस्तेमाल कीजिए, ठीक है, अपने डांस में एक तरह से, ठीक है, टेम्पोररी के यूज़ के लिए, उसको क्या कहते हैं? प्रॉप इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रॉप, ठीक है। प्रॉप होता है कोई भी वुड का या मेटल का जो सपोर्ट, मतलब अपने आप को सपोर्ट करने के लिए आप यूज करते हैं, ठीक है, प्रॉप, सुने होंगे ये word. One who studies the art of gardening, ठीक है, गार्डनिंग के स्टडी को क्या कहते हैं? जिसको कल्टीवेटिंग प्लांट जो होता है ना वेजिटेबल फ्रूट्स, उसमें वो माहिर है, उसको क्या कहते हैं? हॉर्टिकल्चरिस्ट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हॉर्टिकल्चरिस्ट। Very good. नेक्स्ट है a remedy of all disease. A remedy of all disease को क्या कहते हैं? रामबाण जिसको आप बोल सकते हैं। यस, ये क्वेश्चन तो बहुत सिंपल हो जाएगा आप लोगों के लिए। पेनिसिया इसका राइट आंसर है। क्या है? पेनिसिया। नेक्स्ट है फियर ऑफ क्लोज स्पेस, बंद कमरों से डर लगना, क्या कहते हैं?
राइट आंसर हो जाएगा क्लस्ट्रोफोबिया। क्लस्ट्रोफोबिया इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक्यूफोबिया किसको बोलते हैं? एक्यूफोबिया कहते हैं an extreme fear of drawing, डूबने से बहुत ज़्यादा डर लगना आपको, ठीक है। बोटा बोटानोफोबिया किसको कहते हैं? बॉटनी रिलेटेड टू प्लांट, तो इसीलिए उससे डर लगता है आपको, प्लांट से डर लग रहा है आपको। और क्लेप्टोमोनिया तो आपको पता ही है, क्लेप्टोमेनिया कि एक ऐसा मेंटल इलनेस जहाँ पर आपको डिज़ायर होता है बहुत ज़्यादा चोरी करने का, ठीक है, kleptomania. Words written on a tomb of a dead person, जब कोई मर्ज नहीं होता है वो शिलालेख जो होता है उस पर कुछ लिखा होता है उसको क्या कहते हैं हम लोग? राइट आंसर हो जाएगा ईपीटैप, ठीक है, ईपीटैप इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है a hand writing that can not be read, एक ऐसा राइटिंग जिसको आप पढ़ ही नहीं सकते हैं, बेकार राइटिंग होता है, क्या होता है? अब ये तो वापस से रिपीट हो रहा है तो पता ही होगा इसका आंसर, इलेजिबल इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। The line when the land and sky seems to meet, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हॉरिजॉन, ठीक है, हॉरिजॉन इसका करेक्ट आंसर है। A list of passenger and luggage, मतलब जैसे कि आ, इसका, इसका आंसर वैसे होगा वे बिल, वे बिल इसका करेक्ट आंसर है। वे बिल का मतलब होता है, इसका एग्जैक्ट हिंदी तो मुझे नहीं आ रहा है, मतलब ठीक है डायरेक्ट याद ही है, तो वे बिल इसका, वे बिल का मतलब होता है कि a receipt from the carrier for the goods being shipped या bill of trading, list of passenger good being traded on a vehicles, एक तरह से टिकट आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये, आ, वे बिल होता है। A person difficult to please, एक ऐसा इंसान जिसको, आ, मतलब खुश करना बड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। फास्टिडियस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, person difficult to please, fastidious. A decorative hand writing, a decorative hand writing को क्या कहते हैं? यस, कैलीग्राफी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कैलीग्राफी। नेक्स्ट है that which can not be defeated, जो कभी हारता नहीं है उसको क्या कहते हैं? That can, that which can not be defeated, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनविंसिबल, ठीक है, इनविंसिबल इसका राइट आंसर हो जाएगा। Study of the nature of God, study of the nature of God इसको कहते हैं थियोलॉजी, ठीक है, क्या कहते हैं? थियोलॉजी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिलोलॉजी आपको पता ही है कि the scientific study of the development of language और अ पर्टिकुलर लैंग्वेज, ठीक है। ह्यूमैनिज्म हो जाता है एक तरह से मानव, मा, नहीं होता है मानवता, सॉरी मानवता बोल सकते हैं। और फिलोसफी तो पता ही है कि भैया लंबा चौड़ा लेक्चर देना, फिलो-, फिलोसफी इसका, इसका हो जाएगा आपका।
A short story based on your personal experience, ठीक है, जो आपके पर्सनल एक्सपीरियंस पे जो आप अपना शॉर्ट स्टोरी लिखते हैं उसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं एनिकडोट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, anecdote. A former students of a school college university, जब आप कॉलेज कॉलेज स्कूल में पढ़ते हैं तो आपके लिए फिर वो क्या हो जाता है, एक तरह से एलुमिनस होता है नहीं, अब जहाँ पे आप पढ़े होते हैं उसको क्या कहते हैं, एलुमिनस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, a building in which aircraft are housed, जहाँ पर रखा जाता है, जहाँ पे एयरक्राफ्ट ये सबको, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हैंगर, ठीक है, hangar is the right answer, ठीक है, फोर इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि one who lends money at a very high interest, नहीं होता है कि जो पैसा वैसा देता है कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट पर देता है, जहाँ जाते हैं लाला जी के पास और वहाँ जो है आपको पैसा दे देता है, फिर वो आपसे इंटरेस्ट लेता है, उसको क्या कहते हैं, वैसे इंसान को अनश्योरर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, टू इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। Incapable of being approached, incapable of being approached, inaccessible इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर है इनएसेसिबल। नेक्स्ट है कि one who takes care of a building, जो नीचे रहते नहीं है, टेक केयर ऑफ बिल्डिंग करते हैं, उसको क्या कहते हैं, तो जैनिटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जैनिटर वन इसका करेक्ट है, जो कि इसको वॉचमैन भी आप बोल सकते हैं एक तरह से, ठीक है। One who possess many talents, जिसको एक ही साथ में बहुत ज़्यादा टैलेंट है, इसको क्या कहते हैं, चलिए ये तो बहुत ईजी हो गया, वर्सेटाइल, ठीक है, आप लोग भी वर्सेटाइल ही हैं। Detail plan of a journey, कहीं जाना है उसके बारे में पहले से ही पूरा प्लानिंग हो चुका है, ठीक है, कैसे जाना है, क्या रूट है, ये सब। इटिनियरी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है one who lives survives on others lives, मतलब जैसे कि अब हम ही लोग को देख लीजिए ना, हम लोग एनिमल्स को देखिए, अब जैसे कि, अम, चूहा को बिल्ली खाया, बिल्ली को कुत्ता खाया, कुत्ता को वो खाया, चाइना वाला लोग खा लिए, <laughs> फिर उसको वो खाया, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं पैरासाइट्स, ठीक है, पैरासाइट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा एन असेंबली ऑफ वर्शिपर्स, जहाँ पर सब लोग एक साथ वर्शिप करते हैं, प्रेयर करते हैं चर्च वर्च में, इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉन्ग्रीगेशन जो है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड, ठीक है, थर्ड। और इस तरीके से हम लोगों ने 450 तक का टेस्ट दे लिया है वन वर्ड का, और आप लोगों का परफॉर्मेंस एकदम चुम्मेश्वरी है, जो कि डीआईडी के वो कहते नहीं है, बहुत ही सॉलिड परफॉर्मेंस है। और जो लोग भी आए हैं टेस्ट दिए हैं, थैंक यू सो मच, आप लोग इसी तरीके से टेस्ट दीजिए, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।